Hi everyone, welcome back to my channel. तो गाइज, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप खुद से फेशियल मसाज कैसे कर सकते हैं। तो मैं फेशियल मसाज के लिए यहाँ पे यूज कर रही हूँ खादी सेसमे ऑयल। ये कैरियर ऑयल है और इसे आप स्किन और हेयर के लिए भी यूज कर सकते हैं। अगर आपकी बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है तो आप एलोवेरा जेल यूज कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन कॉम्बिनेशन है तो आप ऑयल और एलोवेरा जेल को मिक्स कर सकते हैं। ऑयल की जगह पे आप कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप आलमंड ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। मुझे सेसमे ऑयल पसंद है इसलिए मैं यूज कर रही हूँ। और ऐसा कोई रूल नहीं है कि आपकी ऑयली स्किन है तो आप ऑयल यूज नहीं कर सकते। अगर आपको बहुत ज़्यादा पसंद है ऑयल यूज करना तो आप कर सकते हैं, और अगर आपको एलोवेरा जेल पसंद है तो आप कर सकते हैं। और अगर आप ड्राई स्किन के हैं तो आपके लिए ऑयल ही बेस्ट होगा, तो आप ऑयल ही यूज करें। ऑयल के लिए आप हमेशा कैरियर ऑयल का इस्तेमाल करें। तो चलिए देखते हैं कि फेशियल मसाज कैसे करते हैं। तो गाइज, सबसे पहले आप अपने फेस को क्लीन ज़रूर करें, उसके बाद मसाज करें। तो मसाज के लिए मैंने यहाँ पे सेसमे ऑयल लिया है और ये कैरियर ऑयल है। और आप जब भी कोई ऑयल यूज़ करें तो वो कैरियर ऑयल होना चाहिए। इसके जगह पे आप कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं या फिर आप आलमंड ऑयल भी ले सकते हैं। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप कोकोनट ऑयल यूज़ कीजिए, आलमंड ऑयल यूज़ कीजिए। अगर आपकी कॉम्बिनेशन स्किन है तो आप कोकोनट ऑयल में एलोवेरा जेल को मिक्स करके लगा सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप सिर्फ एलोवेरा जेल से मसाज कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा ऑयल पसंद है तो आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैं ऑयल से ही मसाज करती हूँ। तो ऐसा कोई रूल नहीं है कि अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप ऑयल यूज़ नहीं कर सकते, ऑफ कोर्स कर सकते हैं। तो आपको जो पसंद है कर सकते हैं, क्योंकि इसे हम बाद में रिमूव कर देते हैं जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप आराम से इसे यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ऑयल लिया है और अपने फेस पे अच्छे से इसे स्प्रेड कर लिया है। और दोबारा से मैं इस ऑयल ले रही हूँ और अपने हाथ फिंगर पे, हाथों में अच्छे से लगा ले रही हूँ। उसके बाद मैं अपने फेस पे फिर से स्प्रेड करूँगी ताकि जो ऑयल है वो अच्छे से स्प्रेड हो जाए और मुझे मसाज करने में कोई प्रॉब्लम ना आए और वो ईज़िली मसाज हो पाए। जब हम ऑयल यूज़ करते हैं या फिर एलोवेरा जेल यूज़ करते हैं तो मसाज करना ईजी हो जाता है। तो सबसे पहले मैंने नेक से स्टार्ट किया है। जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ आपको उसी तरीके से करना है। और आपका जो हाथ का प्रेशर है वो बिल्कुल हल्का होना चाहिए, हार्ड हाथ से आप मसाज नहीं करेंगे।
और यहाँ पर मैंने हाथ को मोड़ के इस तरीके से मैंने ऊपर की तरफ हल्के हल्के हाथों से मसाज किया है, जैसा कि आप देख रहे हैं। और फिर धीरे धीरे इसे बाहर की तरफ ले जाएंगे। और जहाँ जहाँ पे प्रेशर पॉइंट है वहाँ पे आपको थोड़ा हल्का प्रेशर देना है और बाकी हल्के हाथों से मसाज करना है। तो आप इस तरह से मसाज करेंगे तो आपकी स्किन कभी भी लूज नहीं होगी और स्किन टाइट रहेगी, स्किन में ग्लो रहेगा, प्री मैच्योर एजिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी, रिंकल्स, फाइन लाइंस ये सारी प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत सारे लोगों को एज से पहले, उम्र से पहले एजिंग की प्रॉब्लम दिखने लगती है। अगर आप वीक में एक बार मसाज करते हैं तो आपकी स्किन बहुत ही हेल्दी रहेगी, ग्लो करेगी और आपके जो स्किन में डर्ट है वो वीक में क्लीन होता रहेगा, तो इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब यहाँ पर इनर कॉर्नर के पास आपको इंडेक्स फिंगर की हेल्प से प्रेशर देना है और उसको ऊपर की तरफ मसाज करना है, जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ। और फिर यहाँ पे आपको इस तरह से इंडेक्स फिंगर की हेल्प से आपको वहाँ पे प्रेशर देना है थोड़ा थोड़ा, और फिर उसे अपने आईब्रो के तरफ ले जाते हुए आई के कॉर्नर इंड, जहाँ आपका आई इंड होता है वहाँ पर प्रेशर पॉइंट होता है, तो वहाँ पे आपको प्रेशर देना है। इस तरह से आप करेंगे तो आपको बहुत रिलैक्स मिलेगा। और आप जब मसाज कर रहे हो तो आप अपनी आंखें ज़रूर बंद कर लें, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, बहुत रिलैक्स मिलेगा। अब अपने रिंग फिंगर की हेल्प से आंखों पर मसाज करेंगे इस तरह से, और इनर कॉर्नर के पास जो प्रेशर पॉइंट है वहाँ पे आपको थोड़ा सा प्रेस करना है और आंखों के पास सर्कल बनाते बनाते आपको इस तरीके से मसाज करना है।
अब मैं यहाँ पे आंखों के नीचे इस तरीके से प्रेस करते हुए मसाज करूँगी। इससे आपके आंखों के नीचे जो भी पफीनेस है या फिर डार्क सर्कल है वो सारा चीज़ नहीं होगा और आपके पूरे फेस की एक्सरसाइज हो जाएगी। यहाँ पर मैंने फुल फेस मसाज दिखाया है, तो आप ध्यान से इस वीडियो को देखिए और वीडियो को देखकर आप मसाज कीजिए तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। और आपको जब अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब मैं कानों के पीछे से इस तरीके से गर्दन की तरफ आते आते बाहर की तरफ ले जाऊंगी और जिस तरह से कि हम अपने बालों को कानों के पीछे करते हैं तो वहाँ पर आपको थोड़ा प्रेशर के साथ आपको करना है और बहुत ही रिलैक्स मिलेगा आपको इस तरीके से करने से। आप करके देखिए। और फिर मैं अपने चिन एरिया से नोज एरिया के ऊपर फोरहेड तक ले जाऊंगी, फिर उसे साइड साइड फोरहेड की तरफ से ईयर के पास से नेक के नीचे तक आऊंगी। इस तरीके से आपको करना है। और जहाँ पर प्रेशर पॉइंट है जैसे कि आंखों के साइड में, तो वहाँ पे आपको थोड़ा प्रेशर देना है। अगर आप वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो जहाँ जहाँ पर प्रेशर पॉइंट है मैं वहाँ पर प्रेशर दे रही हूँ हल्के हाथों से, तो आपको उसी तरीके से प्रेशर देना है और उसी तरीके से मसाज करना है।
तो गाइस, जैसा कि आपने देखा कि मेरे फेस में जो एक्स्ट्रा ऑयल था उसे मैंने रिमूव कर दिया। आप चाहे तो फेस वॉश भी कर सकते हैं या फिर आप रिमूव करके ऐसे भी रह सकते हैं। अगर आप एलोवेरा जेल से मसाज कर रहे हैं तो आप एलोवेरा जेल को अपने फेस पे रहने दो और ऐसे ही सो जाएं। अगर आप इस तरह से अपने चेहरे की मसाज करते हैं तो आपकी स्किन बहुत ग्लो करती है, आपकी स्किन क्लीन होती रहती है। आपको वीक में एक बार जरूर मसाज करना चाहिए अपने फेस का, इससे आपका फेस क्लीन होते रहता है और आपकी स्किन जो है वो ग्लो करती है और आपके चेहरे में फाइन लाइंस या फिर रिंकल्स की प्रॉब्लम समय से पहले नहीं होती है। तो आप इस तरह से मसाज वीक में एक बार जरूर करें और इससे आपकी स्किन बहुत अच्छी रहेगी और आपकी स्किन चमकती दमकती रहेगी। तो आप इस तरह से फेशियल मसाज जरूर करें। तो गाइस चलिए अब मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको वीडियो से रिलेटेड हर नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए गाइस अब मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।